लेडीज़ अपने हस्बैंड के साथ लड़ाइयाँ करती हैं तो जिन लेडीज़ का मतलब अपना ये खर्चे पूरे नहीं हो पाते तो कई बार वो लेडीज़ गलत रास्ते पे भी चल पड़ती हैं।
लुधियाना की लेडीज़ को अवेयर करने के लिए कि वो इन चीज़ों में ब्लाइंडली जो फंसती जा रही हैं ब्यूटी पेजेंट्स में, इवेंट्स में, तो आप भी उनको प्लीज़ एक मैसेज दीजिए, क्योंकि आप दोनों ने इतना बोल्ड स्टेप उठाया है जो किसी ने अभी तक हिम्मत नहीं की आगे आने की, किसी ने किसी में इतने गट्स ही नहीं है कि कोई आगे आके बोले, बट आप लोगों ने इत, इतने पॉजिटिव एफर्ट्स दिखा के आप लोग आगे आए हैं। तो मैम एक चीज़ हमने आपकी लाइव वीडियो में देखी थी जो आपने एक किड्स के ऊपर फोकस की है कि आजकल जो बच्चों के लिए भी टैलेंट शो ऑर्गेनाइज करवाए जा रहे हैं तो उनकी स्टडीज़ पे भी आपने बताया जैसे कि काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट होता है, तो उन चीज़ों में आपको कितनी फेकनेस लगती है?
मैम जैसे पहले हम देखते थे कि बच्चों के जो टैलेंट हंट या बच्चों के टैलेंट शो होते थे वो भी कोई अच्छी कंपनीज ही करवाती थी, जैसे वूगी वूगी हो गया या हम कोई रियलिटी शो हो गया। लेकिन आजकल हर जगह पे हम देख रहे हैं कि कहीं भी ना ये ऐड लगी होती कि बच्चों का टैलेंट हंट हो रहा है, दो सौ रुपये रजिस्ट्रेशन फ़ीस है, तो लोगों को होता है कि हमारे बच्चे टीवी में आएंगे या न्यूज़पेपर में आएंगे, तो इसके लिए वो लोगों में भाग दौड़ सी मच जाती है, वो लोग अपने बच्चों को लेके वहाँ पे पहुँच जाते हैं। ये लोग उनसे दो सौ रुपये जैसे ऑडिशन के ले लिए या पाँच सौ ले लिए, फिर उन्हें सेमीफाइनल में पहुंचाने के लिए सात सौ, आठ सौ, हज़ार रुपये ले लिए, फिर फाइनल में पहुंचाने के ले लिए। इनसे क्या होता है कि जैसे पेरेंट्स बच्चों पे प्रेशर डालते हैं कि बच्चों आपने ये वाले टैलेंट हंट में विन करना है, तो इससे बच्चों की स्टडी पे तो नेचुरली इफेक्ट पड़ेगा ही ना। बच्चों के कोरियोग्राफर्स उनको कहते हैं कि आपको जीतना है, सारा दिन बच्चे बस, बच्चों में भी यही होता है कि बच्चों में फैशन शो भी हो रहे हैं कि बच्चों में मतलब कि अभी से ही इतना, एक तो स्टडी का प्रेशर आपको पता है कितना ज़्यादा होता है, और दूसरी तरफ से हम उनको ये वाली एक्स्ट्रा एक्टिविटीज़ का प्रेशर डालेंगे तो बच्चों, बच्चे तो हमारे देश का फ्यूचर हैं, तो उससे अगर वो अभी से ऐसा करेंगे तो बाद में उनका क्या बनेगा। तो मेरे कहने का मतलब है कि जैसे बच्चों को अगर स्कूल लेके जा रहा है, बाय वो अपने स्कूल या कॉलेज के थ्रू किसी चीज़ में पार्टिसिपेट कर रहे हैं, या उनके डांस टीचर जिनमें उन्होंने कोई अकेडमी वगैरह ज्वाइन की है उनके थ्रू जा रहे हैं, चलो वो तो ठीक है कि पेरेंट्स को भी ये समझना चाहिए कि बच्चों को ऐसी गलत एक्टिविटीज़ में जो मतलब कोई भी उठ के करवा रहा है टैलेंट हंट, तो उनमें पार्टिसिपेट ना करवाएं, रजिस्टर्ड कंपनी से या अच्छे लोगों के साथ ही वो जुड़ें।
तो मैम एक चीज़ हम आपसे पूछना चाहेंगे कि जैसे आपने बताया कि आप एक मतलब सोशल लाइफ आप लाइक करते हैं, आपने किटीज़ वगैरह भी ज्वाइन की हुई हैं, आप क्लब्स के भी मेंबर हैं, तो आपके साथ जो आपका एक फ्रेंड सर्कल है वो भी डेफिनेटली ब्यूटी पेजेंट्स में आपके साथ इन्वॉल्व होता रहा होगा अब तक, तो क्या जैसे आपके व्यूज़ हैं उनके भी सेम व्यूज़ हैं, वो भी ये चीज़ से एग्री करते हैं आपके साथ, वो आपके साथ एक मतलब सपोर्ट कर रहे हैं आपको इस चीज़ में जो आपने एक लाइव वीडियो डाला है उससे I think पूरा लुधियाना इस टाइम हिल चुका है आपका लाइव वीडियो देख के, शायद ही वो वीडियो किसी ने नहीं देखा होगा, तो क्या वो भी आपको सपोर्ट करते हैं?
मैम वैसे तो आ, सारे पीठ पीछे तो सपोर्ट करते हैं, लेकिन सामने आके कोई भी सपोर्ट नहीं करना चाहता, क्योंकि जब मैंने ये वीडियो डाली थी उसके बाद एकदम से मतलब मेरी वीडियो बहुत वायरल हुई, जैसे दिल्ली, हरियाणा, मुझे काफ़ी कॉल्स आई, काफ़ी जर्नलिस्ट की कॉल्स आई, काफ़ी मैगज़ीन से कॉल आई कि हम आपका इंटरव्यू करना चाहते हैं।
Okay okay
मेरी फ्रेंड्स ने शाबाशी दी पीठ के पीछे, लेकिन जब मैंने उनको बोला कि मेरे साथ सामने आके बोलो जो तुम्हारे साथ हुआ है या तुम्हें अच्छा नहीं लगा, तो वो सभी बोली कि नहीं, हम सामने नहीं आ सकते क्योंकि हम ना किसी के साथ बिगाड़ना नहीं चाहते।
hmm okay
तो ये लोगों के अपने व्यूज़ हैं, क्योंकि सभी लोग पीठ पीछे मतलब बोलते हैं, शाबाशी देंगे, आपके अपने हैं, लेकिन टाइम आने पे पता चलता है कौन आपका अपना है और आपका कितना साथ दे रहा है।
okay hmm बट मैम आप इतने टाइम से ब्यूटी पेजेंट में पार्टिसिपेट कर रही हैं, तो इतने टाइम बाद आपको ये अवेयरनेस कैसे आई? क्या मतलब आपने पहले नहीं सोचा इतनी इतना बोल्ड स्टेप उठाने के लिए अब आप आगे आई हैं कि आपने एक वीडियो वायरल किया है, उससे पहले क्यों आपके माइंड में नहीं आई ये चीज़?
मैम पहले जैसे मैं ब्यूटी पेजेंट्स में पार्टिसिपेट करती थी ना, कुछ चुनिंदा से ब्यूटी पेजेंट्स होते थे, जैसे साल में एक दो हो गए, लेकिन अभी ना इतने ज़्यादा हो रहे हैं, रोज़ ही हो रहे हैं।
ओके
तो मैम जैसे कि एक तरह जैसे मैं सिटीजन हूँ इंडिया की, Punjab की, लुधियाना की, तो मेरा ये राइट है और मेरा एक फ़र्ज़ भी है अपनी मतलब देश की जनता के प्रति कि चलो मैं अ, लोगों को अवेयर कर सकती हूँ, उन उनको ज़बरदस्ती नहीं मतलब मोल्ड कर सकती किसी भी काम में जाने के लिए। लेकिन अगर मेरी कुछ फ्रेंड्स हैं या कुछ अपनी रिलेटिव्स हैं जिनको ये क्रेज़ है कि ये ब्यूटी पेजेंट्स क्या होते हैं या इनमें क्या होता है, तो मेरा ये मन की एक बात थी कि मैं सभी को अवेयर कर दूं कि आप अगर जाना चाहते हो तो अच्छे इवेंट्स में पार्टिसिपेट कीजिए, फेक शोज़ में जाके अपनी मनी एंड टाइम मत वेस्ट कीजिए।
टाइम मत वेस्ट कीजिए। तो मंजीत मैम आप ये बताइए कि आपका ब्यूटी पेजेंट का एक्सपीरियंस तो बहुत बैड रहा, तो आप भी क्या जैसे मैम सोशल लवर हैं, आप भी सोशलाइज होना लाइक करते हैं, आपने भी क्लब्स ज्वाइन किए हुए हैं?
मैंने बहुत किटियाँ क्लब ज्वाइन किए हुए हैं, कई क्लब हैं भी वो कह दो भी मेरी मतलब मोस्ट एक्टिव मेंबर हूँ कईयों में, तो मेरे कारण ही वो उनका मतलब उनका बहुत अच्छा लगता है अगर if I am present there.
ओके But ma'am उस सोशल सर्कल में क्या आपको ट्रस्ट है? जैसे ब्यूटी पेजेंट्स में तो आपने एक क्वेश्चन मार्क लगा दिया कि they are like that and वो लोग पैसे खाते हैं, बट क्लब्स में भी आई थिंक हमें यही सब सुनने को मिलता है आजकल कि गेस्ट of ऑनर बनाए जाते हैं जगह जगह, जगह जगह उनको बुलाया जाता है कि आप आइए और आप इतना अमाउंट दीजिए हम आपको गेस्ट of ऑनर बनाते हैं।
मुझे
तो आपने ये चीज़ कभी फील की एज अ क्लब मेंबर?
हाँ जी, क्लब में तो हमारा वो इतना वो मतलब क्लियर ही है, जिसने भी पार्टिसिपेट करना वो आके पार्टिसिपेट करे। पर जो आपने गेस्ट of ऑनर और उसकी बात की है, हाँ वो मैं मुझे खुद बड़ी फ़ोन कॉल्स आती हैं अभी आपको हम गेस्ट of ऑनर देंगे, दो ढाई हज़ार में ये चीज़ चल रही है भी आप ढाई तीन हज़ार दो या उनको गिफ्ट स्पॉन्सर कर दो, वो आपको गेस्ट of ऑनर दे देंगे, चाहे आप डिज़र्विंग हैं या नहीं हैं। और कईयों का तो मुझे कॉल आया भी अगर आपको हम अपने मैगज़ीन का ग्रैंड एम्बेसडर बनाएंगे, आप हमें इतनी पेमेंट कर दो, तो मैं तो सीधा सत श्री अकाल बुलाती हूँ भी नहीं, I am not interested in this thing, if I am capable तो मैं अपने आप पहुँचूँगी, स्लो एंड स्टडी जैसे भी होगा मैं अपने आप जहाँ अगर मेरी किस्मत में हो और मेरी मेहनत हुई तो मैं अपने आप जो जहाँ अचीव करना चाहती हूँ ज़रूर करूँगी। पर ये जो बहुत ज़्यादा ट्रेंड चल चुका है गेस्ट of ऑनर के लिए, आपको अगर आपने जज बनना है आप पैसे दीजिए, आप जज बनिए, चाहे आपको उस चीज़ की नॉलेज है या नहीं, आप गेस्ट of ऑनर का अवार्ड लीजिए, आप वो क्या कहते हैं ग्रैंड एम्बेसडर बनिए, किसी भी चीज़ के, सिर्फ पैसा है, पैसा दीजिए और पैसा फेंक तमाशा देख।
हम्म। पैसा तमाशा मैम आपके क्या व्यूज़ हैं इस बारे में?
हाँ जी।
गेस्ट of ऑनर आपको भी काफ़ी कॉल्स आती हैं, तो आपके साथ भी एक्सपीरियंस रहा है कि आपको कॉल आती है कि मैम इतना अमाउंट सबमिट कराए कराइए, आपकी सेलिब्रिटी के साथ पिक्स होंगी, आपको गेस्ट of ऑनर हम लोग ऑनर करेंगे, बहुत अच्छे मतलब स्केल पे वो लोग आपका माइंड ब्रेन वॉश कर देते हैं, क्या आपके साथ ये सब हो चुका है?
मैम हाँ जी, अ, बहुत कॉल्स आती हैं, जैसे फेसबुक से ही लोग जिनको हमारा कांटेक्ट नंबर नहीं पता होता, मैसेंजर पे कांटेक्ट करते हैं हम लोगों के साथ कि आप हमारे शो में आइए, अगर हम आपको जज बनाना चाहते हैं, हम आपको गेस्ट of ऑनर देना चाहते हैं।
ओके।
तो कई बार जैसे हमने उन्हें क्वेश्चन पुट किया, हाँ जी अगर चलो हम आ जाएंगे तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, तो they said that you should have to pay twenty thousand, ten thousand.
हम्म। okay.
तो बीस हज़ार दस हज़ार तो ये आम बात है। पहले तो सबसे पहले बात मैम ये है कि जैसे हम अ, पहले होता था कोई भी बंदा किसी भी शो को जज करता था, अगर हम किसी बच्चों का या किसी लेडीज़ का कोई डांस कंपटीशन को जज कर रहे हैं तो जो कोरियोग्राफर है, अच्छा कोरियोग्राफर है या कोई अच्छा डांस टीचर है तो वो जज कर सकता है।
हम्म। ओके।
अगर आप किसी का एक्टिंग देख रहे हो तो कोई थिएटर आर्टिस्ट है तो वो आपको जज कर सकता है, तो मॉडलिंग है तो कोई मॉडल जज कर सकता है। अब तो आजकल ये है कि जैसे मंजीत जी ने बताया कि पैसा देख तम, पैसा फेंक तमाशा देख, तो कोई भी गली से कोई भी मामूली सी कोई पार्लर वाली है या कोई बुटीक वाली है या कोई भी नॉर्मल बंदा है, चाहे तो आप हैं चाहे मैं हैं, दो तीन हज़ार पाँच हज़ार दे के जज बन के चले जाते हैं या गेस्ट of ऑनर बन के चले जाते हैं।
तमाशा देख।
सबसे पहले तो मुझे बताइए, गेस्ट of ऑनर का मतलब होता है कि हमने अपना गेस्ट बुलाया, हम उसे ऑनर दे रहे हैं, तो आप उसे अपनी तरफ से ऑनर दे रहे हो या उससे पैसे लेके आप उसको ऑनर दे रहे हो?
Yes ma'am.
ये तो गलत ही बना दिया। जब मान लीजिए ये लोग सबसे पैसे मांगते हैं, कोई लेडी फाइनेंशियली साउंड है तो उसने पैसे पे कर दिए, तो ये लोग सभी बंदियों से पैसे एक्सपेक्ट करते हैं कि हमें सभी से पैसे मिल जाएंगे।
Okay.
तो अ, मैं मैं भी इस बात के बहुत खिलाफ हूँ कि अगर हमें कोई अ, आप देखते हो कि हम किसी बात के लिए डिज़र्व करते हैं, हमें वो क्वालिटी है, तो आप हमें नहीं कोई भी और बंदा है तो उसे पैसे दे के जज क्यों बना रहे हो अपना? पहले तो ऐसे होता नहीं था, अभी ये क्यों होने लगा है? तो मैम ज़्यादा मेरा ये वीडियो लाइव डालने का मकसद यही था कि मुझे कुछ ये दो चार बातें नहीं अच्छी लग रही थी कि जो गलत है हमारी सोसाइटी में हो रही हैं, भी ये नहीं होनी चाहिए।
ऐसे क्या होता है कि जैसे कोई मिडिल क्लास फैमिली की लेडीज़ है, उनके हस्बैंड है कुछ तो चलो जो मैंने कहा कि फाइनेंशियली साउंड है वो सब पे कर सकते हैं, लेकिन कुछ ब, कोई बंदा अगर कोई गवर्नमेंट जॉब कर रहा है, उसकी आ, हमारी पे या सैलरी जो हमारी ट्वेंटी थाउजेंड थर्टी थाउजेंड तक है, तो वो अपने घर का गुजारा बच्चों का अपनी फ़ीस से बड़ी मुश्किल से भर रहे हैं। तो अगर वो इन्हीं लोगों को पंद्रह हज़ार दे देंगे, जैसे कहीं पे कोई सिंगर आ रहा है, कहीं पे कोई सेलिब्रिटी आ रहा है, तो ये लोग लड़कियों को, लेडीज़ को ये मतलब कि ब्रेन वॉश करते हैं कि आपकी उनके साथ फ़ोटो हो जाएगी, आप सोशल मीडिया पे छा जाओगे। तो सभी में ये क्रेज होता है कि सेलिब्रिटी एक दिन में हम बन जाएंगे, हम लोग टीवी में आ जाएंगे, हम लोग न्यूज़पेपर के फर्स्ट फ्रंट पेज पे आ जाएंगे। तो ऐसे इसी चकाचौंध में सभी सभी लोग इनका विक्टिम बन जाते हैं कि जैसे पैसे पे कर दिए। मिडिल क्लास फैमिलीज़ में तो एक तरह से थोड़ा क्लेश का कारण ही बन जाता है कि लेडीज़ अपने हस्बैंड के साथ लड़ाइयाँ करती हैं। तो जिन लेडीज़ का मतलब अपना ये खर्चे पूरे नहीं हो पाते, तो कई बार वो लेडीज़ गलत रास्ते पे भी चल पड़ती हैं। तो मेरे कहने का ये मतलब है कि ये लोग जैसे हम अपनी फ्रेंड्स को देखते हैं वो आगे जा रही हैं या कुछ जा कुछ आ, मतलब कि ब्यूटी पेजेंट्स में पार्टिसिपेट कर रही हैं, तो जो सिंपल घरेलू हाउसवाइफ होती हैं ना, तो उनके मन में भी ऐसी बातें आनी शुरू हो जाती हैं कि जिससे ना घर का माहौल तो ख़राब होता है, अपना खुद में भी डिप्रेशन का शिकार हो जाता है बंदा।
तो मैम आपको ये पुशअप किसने किया कि आप इतना आपने एक वीडियो डाला जिससे एक कहते हैं ना वो सनसनी फैल गई लुधियाना में कि मिसेस मोनिका भंडारी का वीडियो डेफिनेटली सबको देखना चाहिए। तो आपको किसने पुशअप किया कि ऐसा वीडियो डालना चाहिए, या खुद आपकी एक इनर फीलिंग थी कि आप रात को सोए और मॉर्निंग में आपने एक ग्यारह बजे आपने ऑनलाइन आना था, सबको मैसेज मिल गया कि लाइव आइए आप मोनिका भंडारी को देखिए, तो किसी ने आपको पुशअप किया या खुद ही आपको लगा कि मुझे आगे आना चाहिए?
नहीं मैम, मेरे मन में तो काफ़ी टाइम से ये विचार चल रहा था कि मैं चलो ये वीडियो डालूँ। मैंने काफ़ी फ्रेंड्स के साथ शेयर किया, मैंने मंजीत जी के साथ भी शेयर किया। मुझे वैसे सभी ने मना किया, इन्होंने ही मुझे मोटिवेट किया कि नहीं, अगर तेरे दिल में ये बात है, तू सोसाइटी तक पहुंचाना चाहती है, तो तेरे को डेफिनेटली करना चाहिए।
तो मैम आपने क्यों नहीं डाला लाइव वीडियो?
<laughs> क्योंकि मैंने इसके जितने पार्टिसिपेट नहीं ना किए हुए ये contest, ब्यूटी कॉन्टेस्ट मैंने चलो
okay, but आपको आगे आके डालना चाहिए था अगर आप उन्हें वैसे सपोर्ट कर रही हैं तो।
हाँ नहीं, मैं इसके साथ हूँ, अभी भी हूँ, और अगर ये इसके साथ कल को कुछ इसके लोग अगेंस्ट होते हैं, even though I am with her.
That's very good ma'am, that's very good ma'am कि आपने इतना बोल्ड स्टेप उठाया आप दोनों ने मिलके, तो डेफिनेटली लेडीज़ यहाँ की अवेयर होंगी। अच्छा एक चीज़ मैम हम आपसे पूछेंगे कि जैसे इवेंट में हम देखते हैं आजकल के जो ड्रेसअप पे इतना ज़्यादा मनी वेस्ट होती है जो लेडीज़ करती हैं, twenty, twenty five thousand, thirty thousand को तो वो लोग कुछ नहीं समझते, तो कितना इफेक्ट हो रहे हैं घर उनसे, उनके हस्बैंड्स पे फाइनेंशियली वो लोग कितना डाउन होते जा रहे हैं, तो ये चीज़ आप भी फील करती हैं कि ऐसा हो रहा है, this is reality?
Ma'am हाँ जी, ऐसे होता है। जैसे चलो पहले हम लोग ना कोई भी फेस्टिवल मनाते थे, गेट टुगेदर करते थे, सभी फ्रेंड्स ने मिलके कुछ भी पहन लिया, कुछ ऐसा नहीं होता था। अब अब तो ये ट्रेंड हो गया कि जो ड्रेस एक बार पहन ली ना, किसी ने फेसबुक पे उसकी पिक देख ली ना, तो हमने दोबारा नहीं पहननी।
रिपीट नहीं करनी। यस।
तो इससे क्या होता है, तो देखो फाइनेंशियली लॉस तो होगा ही। तो जैसे हर ड्रेस महँगी बननी है, तो ये ब्यूटी जो हमारे पेजेंट्स हैं उनमें भी ऐसे ही है, और कोई भी हम इवेंट ज्वाइन करते हैं उसमें भी ऐसे ही है कि न्यू ड्रेस पहन के जाना है, तो हर लेडीज़ ने नई ड्रेसेस सिलवानी है, तो फाइनेंशियली लॉस तो घर वालों को होगा ही होगा।
हम्म।
इनके ऊपर ना ये जो ब्यूटी पेजेंट्स हैं, जैसे हर एक चीज़ के ऊपर, जैसे हम कहते हैं ना कि हमें इनकम टैक्स लग रहा है, कुछ लग रहा है, तो इनके ऊपर भी ना कोई एक एक टाइप से कोई टैक्स लगना चाहिए कि जैसे ये लोग इतना पैसा इकट्ठा कर रहे हैं, अपनी जेबों में भर रहे हैं ना, लोगों को तो कोई फ़ायदा नहीं हो रहा।
हम्म। ओके। मतलब आपको एक रिसिप्ट मिलनी चाहिए प्रॉपर that you are you are spending your money in that.
हाँ, ये हाँ, और इनके ऊपर भी एक अथॉरिटी होनी चाहिए, हायर अथॉरिटी, जो मतलब कि लगाम कसे कि ये लोग जो रजिस्टर्ड है ना वही काम करवाएँ, तरीके से करवाएँ। पहले हम देखते थे फेमिना मिस इंडिया हो रहा है, और जैसे मतलब ये बड़े चैनल्स में हमारा आ, आता था और इसमें हज़ारों की तादाद में लड़कियां जाती थी और वही चुनी जाती थी जिनमें कोई क्वालिटी होती थी।
कोई क्वालिटी होती थी।
लेकिन अब देखिए कि मान लीजिए मिसिज इंडिया हो रहा है, मिसिज इंडिया का मतलब है कि आपने इंडिया भर की लड़कियां लेनी है, तो वो क्या मैम आप बताओ खुद ही लुधियाना में दस पंद्रह लड़कियां ली तो मिसिज इंडिया हो गया, उसमें कोई असम की लड़की नहीं है, राजस्थान की लड़की नहीं है, गुजरात की लड़की नहीं है।
यस।
तो अगर ये शो हो रहे हैं ना इंडिया के आप मतलब कि आधार पे करवा रहे हो तो पूरे इंडिया में करवाओ।
पूरे इंडिया में करवाओ। ओके।
ये क्या है कि आपने ऑनलाइन रजिस्टर देखा मतलब फेसबुक से, आप ये लोग क्या करते हैं कि जैसे मान लीजिए मेरी फ्रेंड्स ने मेरे को फेसबुक पे कमेंट किया हुआ है, मेरे कमेंट बॉक्स में मेरी फ्रेंड्स को सभी को फॉलो किया, सभी को रिक्वेस्ट सेंड की और सभी को इन्होंने अपनी वो वाली पोस्ट शेयर कर दी कि हम ये ब्यूटी पेजेंट्स करवाते हैं।
ओके। ओके। हम्म।
इनको पता है कि सौ में से दो बंदे तो हाँ करेंगे ही ना।
करवा रहे हैं। ठीक है, डेफिनेटली।
तो मैम फिर अगर इंडिया के लेवल पे शो हो रहा है तो पूरी इंडिया की लड़कियां क्यों नहीं हैं? अगर एशिया यूनिवर्स हो रहा है तो एशिया की लड़कियां क्यों नहीं हैं?
क्यों नहीं है?
सिर्फ लुधियाना या Punjab भर की दर्जन भर लड़कियों से आपका शो हो जाएगा। तो मैम मैं ये कहना चाहती हूँ, यही मैं लोगों को जागरूक करना चाहती हूँ कि गर्ल्स जैसे बहुत अच्छे शो होते हैं, लेडीज़ बहुत अच्छे शो होते हैं, आप उनमें जाओ।
उसमें चाहिए।
मैं पार्टिसिपेट करने से मना नहीं करती हूँ, आपका भी मन है, आप भी अच्छे कपड़े पहनो, पार्टिसिपेट करो, बट देख के परख के करो।
ओके।
अ, जो मेरा मेन मकसद है कि अपना पैसा, अपना टाइम वेस्ट मत करो। और अपने आपके हस्बैंड्स हैं, कितनी मुश्किल से पैसे कमाते हैं।
आपके हस्बैंड ने सपोर्ट किया आपको फुल?
हाँ, मेरे हस्बैंड ने फुल सपोर्ट किया है, तभी अ, मैंने इतनी हिम्मत की है।
ओके। यस।
अगर उन्होंने हि- हिम्मत ना दी होती तो शायद मैं चुप ही रहती।
ठीक है।
तो हस्बैंड लोग इतनी मुश्किल से पैसा कमाते हैं, तो हम उनका पैसा ऐसे पानी की तरह क्यों बहाएं?
पानी के
पाँच हज़ार दे दिया, दस हज़ार दे दिया। जैसे कि आजकल आप देख रहे हो कि अ, हर जगह पे न्यूज़ होती है कि फलाना सेलिब्रिटी फलाने रेस्टोरेंट में आ रहा है, आप उसके साथ एक पिक करवा लो या उसके हाथ से गेस्ट of ऑनर ले लो, दस हज़ार दे दो, पंद्रह हज़ार दे दो, बस एक ट्रॉफी लेने के लिए, एक पिक खिंचवाने के लिए हम इतने पैसे पे करें।
हम्म।
तो मैम हम उस उन पैसों से अगर हमारे पास ज़्यादा है तो हम कोई चैरिटी कर सकते हैं, किसी गरीबों का भला कर सकते हैं, कोई विडो लेडी है तो उनकी हेल्प कर सकते हैं, किसी गरीब बच्चे की फ़ीस का हम जिम्मेदारी उठा सकते हैं।
हम्म।
तो अगर तो नहीं फाइनेंशियली साउंड तो फिर अपने घर के ऊपर ही, अपने बच्चों के ऊपर ही ध्यान देना चाहिए।
तो आप भी कोई मैसेज दीजिए लुधियाना की लेडीज़ को।
मैं तो सभी लेडीज़ को यही एक मैसेज देना चाहती हूँ, अगर आप में क्वालिटीज़ हैं, आप ज़रूर हर चीज़ में पार्टिसिपेट करिए, बिंदास करिए, दिल खोल के करिए, पर पहले अपना फाइनेंशियली स्टेटस भी देखिए, पर उसके आपकी फैमिली को कोई सेटबैक नहीं लगनी चाहिए। सबसे पहले ही अपनी फैमिली को अपनी प्रायोरिटी दीजिए, उसके बाद अगर आप में क्वालिटीज़ है आप ज़रूर पार्टिसिपेट करिए। पर जहाँ भी आप जाते हो, मैं मोनिका जी की बात फिर रिपीट करती हूँ, वो आप इवेंट का स्टैंडर्ड देखिए भी कौन करवा रहा है। सच्ची मिसेस यूनिवर्स, मिसेस एशिया ये रोज़ ही हो रहे हैं। जिसमें मैंने पार्टिसिपेट किया था वो खुद मिसेस इंडिया के लेवल का था, पर हाँ पूरे जहाँ पूरे ये इन्होंने बात बिल्कुल ठीक कही है, अभी पूरे इंडिया की लेडीज़ हो तो वो मिसेस इंडिया बना, सिर्फ लुधियाना की पंद्रह बीस लेडीज़ होगी वो मिसेस लुधियाना नहीं बना, जब मिसेस इंडिया नहीं बना सॉरी। एंड दूसरा एक जिसमें भी पार्टिसिपेट करते हैं एक क्राइटेरिया ज़रूर फिक्स होना चाहिए भी उसमें आपका क्राइटेरिया क्या है, क्या फिगर है, क्या आपकी आ, क्या चीज़ है, आप मॉडलिंग है, क्या चीज़ है, पहले उनसे पूछना चाहिए भी आपका क्राइटेरिया है और जजेस कौन है, ये इसका खास ध्यान रखिए और कौन करवा रहा है उसका ज़रूर ध्यान रखिए। एंड वैसे तो क्लब हैं, किटियाँ हैं, नहीं तो आप उसी में अपना पूरा दिल खोल के एंजॉय करिए, वहाँ अपना जो आप में टैलेंट है वहाँ शो करिए। हाँ।
कैमरामैन अमनदीप के साथ शिप्रा पसरीजा, Times Punjab टीवी।